ऑल ऑफ यू मेरा नाम है देव्यांश और आप देखना शुरू कर चुके हैं the learning land को। मैं यहाँ पर देश दुनिया की खबरों को एक आसान भाषा में आप तक पहुँचाता हूँ। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि pakistan ने अपनी country में विकिपीडिया को बैन कर दिया है, क्या है इसके पीछे की असली वजह, जानेंगे इस वीडियो में। इसी तरीके की geopolitics न्यूज़ देखते रहने के लिए अगर अभी तक आपने the learning land को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe to the learning land. Video में बने रहिए। जैसा कि आप यहाँ देख पाओगे कि pakistan ने दुनिया की सबसे बड़ी जो कि इंसाइक्लोपीडिया है विकिपीडिया, इसको अपने country में बैन कर दिया है। अगर हम विकिपीडिया की बात करते हैं तो विकिपीडिया दुनिया का एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है, जहाँ पर आप किसी भी टॉपिक की प्राइमरी इंफॉर्मेशन को ले सकते हो। आपने या मैंने भी अपनी लाइफ में कभी ना कभी विकिपीडिया का यूज़ ज़रूर किया होगा। आपको किसी भी चीज़ की जानकारी चाहिए होती है तो आप उस टॉपिक को डालते हो और विकिपीडिया आपको उसकी बेसिक फंडामेंटल इंफॉर्मेशन को दे देता है। वहीं विकिपीडिया से मिलने वाला जो भी सारा कंटेंट होता है it is totally free of cost, वो कम्प्लीटली फ्री रहता है। वहीं अगर आप कोई स्पेसिफिक न्यूज़पेपर या किसी आर्टिकल को कुछ समय के लिए पढ़ते हो तो कुछ चीज़ों को पढ़ने के बाद आपसे वो कुछ अमाउंट की मांग करते हैं, आपको उनका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, बट इन विकिपीडिया आपको वो कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट पड़ता है। देखिए देखिए अब प्रश्न ये उठता है कि pakistan ने आखिर विकिपीडिया को बैन क्यों किया। Let me clear one thing, ये जो बैन है वो कंप्लीट बैन नहीं है। समझाता हूँ। pakistan ने ये बोला है कि विकिपीडिया में इस्लाम के अगेंस्ट काफ़ी सारा कंटेंट अवेलेबल है। इसके जो प्रॉफिट मोहम्मद हैं उनके खिलाफ विकिपीडिया में बहुत सारा कंटेंट दिया हुआ है। इसको लेकर pakistan की pakistan telecommunication authority PTA ने विकिपीडिया को पहले 48 आवर्स का समय दिया था और बोला था कि ये कंटेंट एक ब्लैस्फेमी का कंटेंट है जिसको आपको अपनी साइट से रिमूव करना चाहिए। अगर मैं ब्लैस्फेमी का वर्ड यूज़ कर रहा हूं तो इसका मीन है किसी भी पर्टिकुलर रिलीजन को लेकर के अभद्र बातों को करना, गलत, अ, टिप्पणी करना, ये ब्लैस्फेमी है, जिसको लेकर विकिपीडिया का pakistan पर कोई रिप्लाई नहीं आया। देन pakistan ने विकिपीडिया को बैन कर दिया। अब मैंने जो बोला था ये बैन कंप्लीटली बैन नहीं है, उसका मीन्स आप समझ गए होंगे। अगर विकिपीडिया ब्लैस्फेमी से रिलेटेड कंटेंट को डिलीट कर देता है तो pakistan ने ये बोला है कि हम अपने इस डिसीजन पर रिव्यू भी कर सकते हैं। और कुछ एक्सपर्ट्स ऐसा मानते हैं कि ये एक लार्जर सोशल मीडिया बैन की शुरुआत है, क्योंकि pakistan in the past blasphemy को लेकर यूट्यूब को भी बैन कर चुका है और ये यूट्यूब का बैन pakistan में 2012 से 2016 तक रहा है।
और इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पर यह है कि जब pakistan एक मैसिव इकोनॉमिक क्राइसिस फेस कर रहा है तब ये बैन pakistan ने लगाया है। जैसा कि आप यहाँ देख पाओगे, आज के समय में pakistan में इकोनॉमिक क्राइसिस का एक फेज चल रहा है। pakistan के पीएम शहबाज शरीफ आईएमएफ में गए हुए हैं, जहाँ पर आईएमएफ ने pakistan के लिए काफ़ी कड़ी शर्तें रख दी हैं। आईएमएफ यहाँ पर आप देख पाओगे, IMF places new demands before Pakistan conclude after concluding first round of tough talks. Video अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि बेल आइकन को प्रेस करने के बाद आपको सबसे पहले वीडियो की अपडेट मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे यह जानना चाहता हूं कि आप मुझे बताइए कि विकिपीडिया की शुरुआत सबसे पहले किसने करी थी। कमेंट सेक्शन में अपना आंसर जरूर करिए। जैसा कि आप यहाँ पर देख पाओगे, ये टाइम मैगजीन का एक आर्टिकल है जहाँ पर why Pakistan is facing a growing food crisis. Time magazine एक प्रकार का ग्लोबल मीडिया प्लेटफॉर्म है। आज के समय में pakistan की स्थिति के बारे में ग्लोबल मीडिया भी इसको कवर कर रहा है और फूड का क्राइसिस pakistan में बढ़ता ही जा रहा है। इस पर U.S.A का मीडिया साथ ही साथ U.S.A की गवर्नमेंट ने भी चिंता जताई है। U.S.A की गवर्नमेंट ऐसा मानती है कि आने वाले टाइम में फूड की क्राइसिस pakistan में एक बहुत बड़ी समस्या बन जाएगी। यहाँ तक कि इतनी बड़ी समस्या बन जाएगी कि एक एक टाइम को pakistan जो है वो कोलैप्स भी कर सकता है। इसलिए U.S.A pakistan को जल्द ही एक फूड का कंसाइनमेंट pakistan को सेंड करेंगे। ऑफ कोर्स ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, क्योंकि ऑलरेडी pakistan के जो बड़े शहर हैं लाइक लाहौर, वहाँ के 6 मिलियन मीन्स 60 लाख लोग हैं जिनको एक्यूट फूड की शॉर्टेज दिख रही है। इन शॉर्ट आप ये कह सकते हैं कि जो स्थिति अफगानिस्तान में है वो धीरे-धीरे pakistan में भी बन रही है। अब आप country की हालत इतनी ख़राब हो चुकी है कि यहाँ पर फूड की इतनी ज़्यादा मात्रा में कमी आएगी। आपका आईएमएफ में लोन भी अप्रूव नहीं हो रहा है, फूड की क्राइसिस भी आप फेस कर रहे हैं। इस बीच में जब आप दुनिया का सबसे बड़ा source of information encyclopedia Wikipedia को ब्लॉक करते हो तो कई सारे क्वेश्चन रेस तो होंगे ही। अब देखिए, आप यहाँ पर एक क्वेश्चन रेस कर सकते हो कि क्या pakistan अकेला ऐसा country है जिसने विकिपीडिया को बैन किया है? तो इसका आंसर है नो। और भी बहुत से कंट्रीज़ हैं जिन्होंने विकिपीडिया को बैन किया है। बट एक बात मैं और ऐड कर दूं, pakistan अकेला ऐसा country है जिसने विकिपीडिया को इसलिए बैन किया क्योंकि इसमें ब्लैस्फेमस कंटेंट मौजूद है, प्रॉफिट मोहम्मद के बारे में गलत लिखा हुआ है। जबकि और भी इस्लामिक country जिन्होंने विकिपीडिया को बैन किया है उन्होंने कुछ और ही रीज़न बता करके इसको बैन किया है।
ये आपके सामने उन कंट्रीज़ की लिस्ट है जहाँ पर विकिपीडिया को बैन किया गया है। अच्छा, यहाँ पर आप एक बात और समझ लो कि कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पर पार्शली विकिपीडिया बैन है और जहाँ पर कुछ कम्प्लीटली विकिपीडिया बैन है। लिस्ट में सबसे ऊपर नाम जो आता है वो है बेलारूस का। बेलारूस की सरकार के खिलाफ विकिपीडिया में जो कोई भी लिखता है सरकार उसको जेल में डाल देती है। चाइना ने पूरे विकिपीडिया को बैन कर रखा है। ईरान ने विकिपीडिया के कुछ पेजेस को बैन करा है बट पूरे विकिपीडिया को बैन नहीं किया है। वहीं म्यांमार ने विकिपीडिया को बैन कर दिया जब से यहाँ पर तख्ता पलट हुआ था। और पाकिस्तान इन द पास्ट कई बार विकिपीडिया को बैन कर चुका है। फर्स्ट टाइम 2006 में, देन 2010 एंड अब प्रेजेंट टाइम में 2023 में इसने बैन लगाया है। और इसके बाद आप देखो तो आपको बहुत से इस्लामिक कंट्रीज़ मिलेंगे जैसे Saudi Arabia, Turkey, Syria, Uzbekistan. इन्होंने भी बैन लगाया है बट इनका बैन काफ़ी डिफरेंट है। काफ़ी कंट्रीज़ ने कंप्लीट बैन लगाया है और किसी किसी ने पार्शली बैन भी लगाया है। विकिपीडिया की आप सब चीज़ें समझते ही हो। तो टर्की ने बैन इसलिए लगाया कि इनकी सरकार को आतंकवाद का सपोर्ट करती है, ऐसा विकिपीडिया में लिखा हुआ है। तो ये रीज़न है जिसकी वजह से टर्की ने विकिपीडिया को बैन किया। तो इसमें आपको ये जानने को मिला कि कोई भी कंट्री ऐसा नहीं है जो कि ब्लैस्फेमिस कंटेंट को लेकर के बैन करने की बात करे। सेम आपको मिलेगा सऊदी अरेबिया में। सऊदी अरेबिया में ये बोलते हैं कि अगर कोई रॉयल फैमिली के खिलाफ कोई लिखता है तो सरकार उस चीज़ को, उस पेज को, उस कंटेंट को बैन कर देती है। लेकिन इस्लामिक रिलीजन के बात को लेकर के वो विकिपीडिया को बैन नहीं करते हैं। तो इन शॉर्ट पाकिस्तान पहला ऐसा कंट्री होगा जो विकिपीडिया को इसलिए बैन करा है क्योंकि उसने उसमें ब्लैस्फेमियस कंटेंट मौजूद है। साथ ही साथ कई सारे एक्टिविस्ट हैं वो बोल रहे हैं कि विकिपीडिया को बैन करने के पीछे रीज़न कुछ और भी हैं। देखिए, ब्लैस्फेमी एक ऐसा इशू है जिसको लेकर काफ़ी बार नेता पॉलिटिक्स भी खेलते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, पाकिस्तान के former prime minister Imran Khan जब सत्ता में थे तो इनको ब्लैस्फेमी का जो इशू है वो ये यूएन में लेकर जाते थे और भी बैठकों में इस इशू को रेस करते थे और इसकी वजह से इमरान खान की पॉपुलैरिटी पाकिस्तान में और भी वर्ल्ड मीडियाज़ में बढ़ गई थी। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि पाकिस्तान की मेजर पॉपुलेशन ब्लैस्फेमी के अगेंस्ट जो रूल्स हैं, जो लॉज हैं, उनको सपोर्ट करती है। वो नहीं चाहती है कि इसके खिलाफ कहीं से कोई भी आपत्ति हो। जो इस स्ट्रैटेजी को इमरान खान जिस स्ट्रैटेजी से चल रहे थे उसी स्ट्रैटेजी से आज की करंट गवर्नमेंट भी पाकिस्तान में रन कर रही है।
वीडियो अगर इंटरेस्टिंग लग रही हो, इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। उसके अलावा इमरान खान पर आज के समय में एक ब्लैस्फेमी के लॉ के ऊपर एक केस भी चल रहा है। Blasphemy case registered against ex Pakistan PM Imran Khan, minister says he will be arrested. अब आपका ये क्वेश्चन आएगा कि ये केस कब हो गया। ये मई 2022 की बात है, जब पाकिस्तान में नए पीएम शहबाज शरीफ पाकिस्तान के नए पीएम बने थे। तब सबसे पहले इनकी विजिट सऊदी अरेबिया में मदीना में हुई थी। वहाँ पर इमरान खान के कुछ सपोर्टर्स ने मदीना में शहबाज शरीफ के खिलाफ काफ़ी बुरा भला बोल दिया था। देखिए, इस पर पाक कारण से पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इमरान खान के खिलाफ ब्लैस्फेमी का एक केस लगा दिया, क्योंकि मदीना एक ऐसा प्लेस है जहाँ पर आप पॉलिटिक्स नहीं करते हैं। तो ये था आज का एनालिसिस इस वीडियो का। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा आपसे क्वेश्चन ये था कि विकिपीडिया की शुरुआत किसने की थी, या आप इन शॉर्ट कह सकते हो कि विकिपीडिया के फाउंडर्स कौन हैं। जेन्युइनली मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपका इस पर क्या विचार है कि पाकिस्तान ने अपनी कंट्री के लोगों को एक इतने बड़े सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन से वंचित कर दिया है, तो क्या इस पर आपके ओपिनियन है? कमेंट सेक्शन में अपने आंसर को ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।